नेक्स्ट कॉलर है नीतु जी सिकंद्राबाद से स्वागत हैं आपका हलो मैं नमस्ते जी नमस्कार मैं मुझे नहीं प्रॉब्लम है कि मेरे ना बाल वो टूट रहे हैं मेरी उमर 30 साल है ठीक है जी बाल किसी के टूटे है या मौहा से किसी के निकले इन बच्चों के लिए बच्चियों के लिए बड़ी परिशानी होती है या किसी का हाइट नहीं बढ़ती है जो अंडर एज है सबकी नहीं आप नहीं उनके लिए एक खुद्रत ने एक तुफ़ा दिया है उसे कहते है सफेद गौन मोरिंगा वो ले लीजे एक गिराम रोजाना पानी मिलाकर दूद में मिलाकर या नारियल पानी मिलाकर एक गिराम रोजाना लिया करें इसको पाउडर बना लें और एक एक गिराम रोजाना इस्तमाल करें आपको फाइदा मुम्किन है पताओदी से है सुरेश रंजी स्वागत है आपका पिर कड में बहुत जादे दर्द है कहां कमर में कमर में कब से दर्द है दो साल होगा आपकी उम्र क्या है बहुत मेहनती किसान लग रहे हैं आप मुझे तो आप कुछ भी करते हों अगर मेहनत करते हों तो मेहनत छोड़ दे दो चार महीने के लिए बिलकुल मेहनत ना करें और ऐसा ये कुर्सी वाला जो शोचाले होता ये आप लगवाले अपने घर में अगर आप हमेशा हमेशा अच्छे रहना चाहते हैं और वही मैं बताऊंगा आपको भी एक प्रोग्राम में दशियों बार बताता हूं कि किसी को अगर गौंसिया यानि काला गौंड मिल जाए असली इसे काला गौंड भी कहते हैं और गौंसिया भी कहते हैं लेकिन बेंतहा नकली मिलता है, सौ ग्राम खरीद लें, असली मिल गया तो काफी होना चाहिए आपके रोक के लिए. ये च्वादा पंदा रुपे रोज की दवाई है, एक ग्राम च्वादा पंदा रुपे का तकरीबन मिलता है, महगा भी मिला तो. आदा ग्राम सुबह खाईए, आदा ग्राम शाम और सौ ग्राम भी अगर आपको असली मिलने में काम्यावी मिल गई, तो आपको रुग मुक्ती की ताकत रखता है. दिली से हैं, धरमवीर जी, स्वागत है आपका. जी मैम, नमस्कार. जी, नमस्कार. कब से तकलीफ हैं आपको? आपकी उम्र क्या है? जी? आपकी उम्र क्या है? उम्र से वाली साल. ठीक है. उम्र सारी गुजारी इसके बुतामे मुमिन. चौलिस साल है और बीस साल तो आपके इस रोग को हो गए. वो जाना सुबह उटते ही एक पीस आप खाया करें, बेल पत्थर का मुरब्बा मिलता है. पत्थर बेल, बेल पत्थर कहते हैं, जो अभी आफ सीजन है, दो महीने बाद शायद मिलेगी, अभी उसका मुरब्बा मिलेगा है. एक पीस सुबह उटते ही खालिया करिये, और पानी पिया करिये, गरम, पाँच बार. आपकी इस परिशानी में फायदे मन हो सकती है. जी, तो धरमबीर जी, इतने सालों से आपको गैस की प्रॉब्लम है, और जैसे कि आपने कहा कि आपको डाइजस्ट नहीं हो पाता है खाना, तो अब ठीक आप हो सकते हैं, अगर आप ये नुसके अपनाते हैं, एक एक बात मैं यकीन कर सकती हूँ कि आपने लिख ली होगी, अगर चूक कर गए हैं, तो आप हेलप लाइन नमबर पे कॉल कर सकते हैं, 24 आर्स कभी भी कोई भी raw material मंगवाना चाहते हैं, तो हकीम सहाब की कमपनी से मंगवा सकते हैं, अतिया हब्स जो के एक ब्रैंडिट कमपनी है, और पांसो से भी ज्यादा फ्रेंच्वाइजी इसकी देश भर में हैं, जिसके founder, promoter, researcher हैं हकीम सुलिमान खान साहब, जो लाइव आप सभी के साथ जुड़े हूए हैं, आई ये बात करते हैं, अगली कॉलर से स्वागत हैं आपका, विरेंदर जी स्वागत हैं आपका, जी नमस्कार, कहां से बात कर रहे हैं, आपका सवाल क्या है, आपकी उम्र क्या है, तेटिस साल उमर हैं ये अरे, बालो में खुसकी रहें मेरे वो रूसी जो जा, बालो में? हाजी, ठीक हैं, ये तीन बीमारी हैं ये मेरे, ठीक, जी, ये बालो में जो रूसी है, उसके लिए तो आप, देशी घी होता है, जो महिलाएं घर में निकाल लेती हैं, बालाई जम करके जो घी निकाल लेती हैं, ये घी रात को लगा कर सो जाय करिए सर में, और सुबह को घुसल कर लीजे, ये जितनी देर भी रात में लगा हैं, दो तीन गंटे उसके बाद नहा के भी सो सकते हैं, ये एक हफता करेंगे तो इससे निजात मिला मुम्किन हैं, अब जो पैर खड़े हो जाएं, और अपने घुटने भी ऐसे जोड़ ले, ठीक है, और पैर भी ऐसे जोड़ ले, और सीधे खड़े होके, बगर घुटने मोड़े, अपने पैर चूने की कोशिश करें, चूने लगेंगे आप, दिन में पांच बार चूईए अपने पैर, और इससे गराडी से कहिए, कि जो भी आप के घर में खाना बनाती हैं, उन से कहिए कि कंजूसी छोड़ गएं, और ये इतना सा लहसन और इतनी से अद्रक डालते हैं, पूरे परिवार उसे खाता है, इतनी अद्रक और इतना ही लहसन डालें, पिर देखें, आप जिस दिन खाना क्लीफ में फायदा होना शुरू हो सकता है, जारखंड से है प्रदीब जहा, स्वागत है आपका, जी नमस्कार, जी नमस्कार, जी मुझे खुजली की परिस्तानी है ते मेनते, कोई दवाई से ठीकी नहीं हो रहा है, तो जब आपको खुजली होती है, तो क्या कोई दाग आ जाते हैं, दाने निकलाते हैं, थोड़ा दाप ये सा दाग, जी, अलसी खरीदें, दो-तीन सो ग्राम लसी खरीद लें, और इसको सासूफ कर लें, कंकार उंकार बहुत मिला देते हैं, तो हलका सा भूले, और फिर इसका पॉडर बना लें, और ये एक चम्मच लें, चाय का चमच आधा चमच चमच ले और इसमें यूप की में जितना है खाने का सोड़ा होता है किचन वह मिला कर हंब आपकी परिशाने ठीक होना करें आपका बना रहें जोया इस वागत हैं आपको । है अजन जी ऑ्सलाम व्कीती रही है मेरी उमर्द 15 साथ है मेरी हाइट नहीं बढ़ती है हम पत्ले भे बहुत है दोनों चीजें पत्ला होना हाइट ना बढ़ना महासे होना और बाल ना बढ़ना इसके लिए खुद्रत ने एक गौन पैदा किया जिसको सफेद गौन मौरिंगा कहते है सफेद गौन मौरिंगा अभी आप अंडरेंज हैं आपको फाइदा हो सकता है यह गौन मौरिंगा सफेद वाला ही लेना उसमें लोग कुछ भी दे देते हैं कोई पीला सा होता है वो दे देते हैं कोई लाल सा हो जाता है होता है सफेद गौन मौरिंगा की असली होता है कोई नकली ना दे दे मैं जिम्मेदार नहीं इसकी राव मैटेरियल है कुदरती गौन है जो ऐसे चाटो तो थोड़ा खारा खारा सा लगता है ठीक है इसको आप पाउडर बना लें और एक गिराम रोजाना पानी में मिलाकर दूद मे मिला कर लें आप दूब में मिला लें और शक्कर होकर भी डालें अपने जायके की रोजाना एक बार लिग्या करें आपको फायदा होना मुम्किन है तो जोया आपको फायदा जरूर हो जाएगा आप ये नुसके अपना लेजेगा और पीड़ वै कॉल के जरी हमें जरूर नहीं में जरूर अंपने बात करते हैं अगले कॉलर से स्वागत हैं आपका हालो। मझे डाइबटी जा है अच्छा उनको फाइदा हुआ हाँ उनको आगे से तो भरकात होड़ा आपको डाइबटीज है हाँ तो मैं वो हाँ उम्र के आए आपकी जट 55 तो लिया नहीं आपने जैतुन का सिर्का लेना शुरू किया हाँ जी लिया है तो कुछ तो फाइदा शु कुछ और सवाल थे आपका मैंने मैं गौन कमरिंगा ले सकता हूं कर नहीं जी गौन मौरिंगा जी ले सकते हैं या नहीं अच्छा आप ले सकते हैं जदिकि ये गौन मौरिंगा से मैं कहता हूं कि चहरे पर रौनक आती है जाईयां चली जाती है पेश्टर लोगों की और म से का तो दुश्मन है यह हाइट के लिए बहुत अच्छा बालों के लिए बहुत अच्छा है और आप भी ले सकते हैं इस जैतुन का सिरका आप लिया करें क्योंगी डायबटीज का अभी तक कोई ऐसा इलाज नहीं है जो आपको सहत बंद रखे और डायबटीज पूरी तरह अच्छी हो जा यह मैं मदद करता है और आपको सारी जिन्दगी सेहत मन रखता है वो दवाएं भी लें जो आपको डॉक्टर देता है और बड़ा अच्छा किया आपने फीडबैक कॉल दे दी हिमाचल से हैं अगले कॉलर स्वागत हैं आपका जी धनंजे आपका सवाल क्या है गगन जी ठीक है आपका सवाल क्या है पूरे शरीर में पेन होता है आपकी उम्र क्या है और यह दर्द आपको कब से है भी जापका सवाय है चार-पाथ साल से पूरे शरीर में दर्द रहता है आपका प्यादाटी क्या इसे कुछ नाम बताया है अच्छा सरनैम होगा अच्छा दिखी गगंजी पाँच साल लगातार क्या इलाज नहीं लिया होगा आपने मुझे बड़ा अच्रज होता है कि लोग कितनी तक्लीफ बरदाश करते हैं और कोई रास्ता भी नहीं है एक रास्ता है यूनानी का रास्ता है ख्रेली नस्खे का रास्ता और एक गौन खुदृत ने पैदा किया है जिसे गौन सिया कहते हैं गौन सिया मतलब काला हम लोग काल सिया कहते हैं लेकिन आधा इसे काला गौन आसान भाशा में कह सकते हैं देखिए ये असली लेना आपकी जिम्मेदारी नकली बहुत मिलता है कड़वा बहुत होता है हलाखी है पंद्र-सोला रुपे चौधा रुपे पंद्र-सोला रुपे करवा वहूट होता है और नकली बहुत मिलता है नाश्ते और खाने के बाद आधा-दा गिराम खाएं और पानी से खाएं बगएर चरबी के दूर से खाएं खाने के बाद ही खाएं और यह 100 ग्राम भी अगर असली मिल गया तो आपको फाइदा होना मुम्किन है केशव है हमारे साथ हिमाचल से स्वागत है आपका अजय नमस्कार में जी नमस्कार मैं नीलम बोल रही हूं नीलम नाम है आपका अगी अच्छा ठीक है तो मैंने न गॉंद श्या लिया था ता हाँ हाँ काल ही लगती था बड़ी मुश्किल है अजर रस्पेक्ट करके लगवाई है काल तो हकीम साथ का धन्यवाद है एक स्वाल है मेरा की एक बेटे की न आइसाइट वीक है एक अंक की और दूसरे एक बेटे की थोड़ी मैंटल प्रॉब्लम है अच्छा दोनों की उम्र क्या है दोनों की उमर सेम यह जुड़बा हैं दोनों क्या उम्रे हैं सब्साल और कोई सवाल मेरा और एक मेरे भाई है ना उनकी एज है फूंजा साल तो बो नाइटी में ना प्रोफेस्टर हैं तो वो फाइल है ना बेश के चैक करते रहे और सेनेटाइज लगाते रहे तो उनको हाथ फोंग है ना जलन होती है खार्श भी होती है और जखम हो जाते हैं तो बहुत दवाई हैं लिए लिए उनका अपना वेटा डॉक्टर है स्कीन स्टैकलिक्स तो बहुत दवाई हैं या आप कोई देश की निक्सका उनके लिए भी बताएं हम ठीक सारे सवाल आप जादा फायदा हो गया है रॉम माटिरियल से और इन्होंने अपने बच्चों के लिए पूछा है जुडवा बच्चे हैं एक थोड़े दिमागी तो और ठीक नहीं है और दूसरे जो हैं उनकी आखों में दिक्कत है एक आखिया से ड्वीक है जिनकी आखों की रोशनी कम है उनको आदा से एक गिराम गाउन सफेद गाउन मौरिंगा गाजर के जूस में पिला कर रोज़ाना एक बार पिलाया करें जब गाजर का जूस ना मिले तो सौफ के पानी में मिला कर सौफ उबालकर उसके पानी मिला कर बिलाया करें दूसरा सवाल जिनकी दिमागी हालत अच्छी नहीं है उस बच्चे के लिए एक नुस्खा लिख लीजे मैं ठहर ठहर के बोलता हूँ आप लिख लीजे तीन सो गिराम आपको लेना है धनिया तीन देड़ सो ग्राम आवला और देड़ सो ग्राम आपको लेना है छोटी हड और देड़ सो ग्राम छोटी हड और देड़ सो ग्राम गौन मौरिंगा सफेद अच्छा छोटी हड को पहले खी में या बदाम के तेल में या आरंडी के तेल में भून कर फिर इन सब के साथ पौडर मिलाना है और इसमें चालीस गिराम छोटी इलाची मिलाकर पौडर बना दीजे और एक चम्मश सुबर निहार मुख उस बच्चे को जिसको दिमागी परिशानी है खिलाया करें तो काफी टाइम जाके इनको फाइदा होगा जो इलाच करना चाहें करते रहें लेकिन ये ज़रूर दिया करिये हाथों में जलन खारिश होती है एक इनके रिलेटिव हैं उनके उन्होंने सैनेटाइजर का इस्तमाल जादा किया हाँ उनको कफसल हुसन सुलिमानी एक सुबा एक शाम बगएर चर्बी के दूस से दिया करें तो उनको फाइदा होना मुम्किन